हेलो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आप लोग ठीक होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है, अगर आपको अपने सिस्टम में सीपीयू के हाई यूटिलाइजेशन मतलब 100% यूजेस का इशू आ रहा है तो इसको हम फिक्स कर सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ मेथड फॉलो करने होंगे। बट सबसे पहले अगर आपको 100% CPU usage की वजह से आपका सिस्टम पूरा हैंग हो रहा है ना, तो उसको इमीडिएटली फिक्स करने के लिए आप क्या करो, टास्क मैनेजर को ओपन करके ये जितने भी आप एप्लीकेशंस यहाँ पे रन हो रहे हैं, इसमें से जो भी एप्लीकेशंस आप, आ, जो भी एप्लीकेशन आपके सीपीयू को मैक्सिमम यूज़ कर रहा है, जिसकी वजह से आपका सिस्टम हैंग हो रहा है, उसको आप इमीडिएटली क्लोज कर दो। सिंपली उस पर राइट क्लिक करो। फॉर एग्जांपल मैं इस पर राइट क्लिक करता हूँ और इसको यहाँ से एंड टास्क कर देता हूँ। तो इस तरह से आप एप्लीकेशंस को यहाँ से एंड टास्क करके अगर आपका सिस्टम हैंग हो गया तो उसको इमीडिएटली आप नॉर्मलाइज कर सकते हो। ये आपका पहला स्टेप रहेगा। अब चलते हैं हमारी ट्रबल शूटिंग स्टेप की तरफ कि आप क्या-क्या स्टेप फॉलो करके ये जो हाई यूटिलाइजेशन का इशू सॉल्व कर सकते हो। सबसे पहले आपने क्या करना है, जितने भी स्टार्टअप एप्लीकेशंस और बैकग्राउंड जो एप्लीकेशंस होते हैं जो ऑटोमेटिकली रन करने लगते हैं, उनको आपने डिसेबल रखना है हमेशा। तो सबसे पहले आप क्या करो, टास्क बार पे राइट क्लिक करो, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा टास्क मैनेजर का, इस पर आपने क्लिक करना है। इस तरह का विंडो खुलेगा। इन केस आपके केस में इस तरह का स्मॉल विंडो खुलता है तो यहाँ पे आप मोर डिटेल्स पे क्लिक करोगे तो ये फुल साइज में ओपन हो जाएगा। ये जो टैब है स्टार्टअप का, इस पे आपने क्लिक करना है। ये सारे स्टार्टअप एप्लीकेशंस हैं, आपके केस में कम या ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो ये startup applications basically automatically start हो जाते हैं जैसे ही आप अपने सिस्टम में लॉगिन करते हो। तो आपने इन सारे स्टार्टअप एप्लीकेशंस को हमेशा डिसेबल रखना है। फॉर एग्जांपल अगर मुझे इसको डिसेबल करना है तो इस पर राइट क्लिक करो और इसको डिसेबल कर दो। तो इस तरह आपने सारे स्टार्टअप एप्लीकेशंस को डिसेबल करके रखना है। बेसिकली आप इनको सिर्फ डिसेबल कर रहे हो कि ये ऑटोमेटिकली स्टार्ट ना हो, आप इनको डिलीट नहीं कर रहे हो। तो आपने इन सबको डिसेबल रखना है। उसके बाद जो बैकग्राउंड एप्लीकेशंस होते हैं उनको भी आपने ऑफ कर देना है। तो उसके लिए आप क्या करो, विंडोज़ आइकन पे क्लिक करो, सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा प्राइवेसी का, इस पर आपने क्लिक करना है। लेफ्ट साइड पे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो नीचे ऑप्शन मिल जाएगा आपको बैकग्राउंड ऐप्स, इस पर आप क्लिक करो। राइट साइड पे आपको ये सारे बैकग्राउंड एप्लीकेशन दिख जाएंगे। तो आपने इन सबको एक सिंगल क्लिक से आप सबको ऑफ कर सकते हो। तो इस तरह आप सारे बैकग्राउंड एप्लीकेशन को डिसेबल कर सकते हो। इसके बाद आपने क्या करना है, जो पावर मैनेजमेंट है उसको भी ठीक करना है। तो उसके लिए आप क्या करो, फिर से विंडोज़ आइकन पे क्लिक करना है, सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ये जो बॉक्स है यहाँ पे आप क्लिक करके लिखो पावर। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा पावर एंड स्लीप सेटिंग्स, इस पर आपने क्लिक करना है। उसके बाद राइट साइड पर ऑप्शन मिलेगा एडवांस पावर सेटिंग्स, इस पर एडिशनल पावर सेटिंग्स, इस पर आपने क्लिक करना है। अब यहाँ पे इन केस आपके सिस्टम में दो या एक से ज़्यादा पावर प्लान्स हैं तो हमेशा आपने बैलेंस वाले को जो कि रिकमेंडेड होता है इसको सेलेक्ट करना है हमेशा, ताकि ये बैलेंस वे में पावर को मैनेज करे और आपके सीपीयू के हाई यूटिलाइजेशन को भी कंट्रोल कर सकते हैं यहाँ से।
इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप रहेगा, आपने क्या करना है, सर्च वाले बॉक्स पे क्लिक करो आप, या फिर आप विंडोज़ आइकन पे क्लिक कर दो और यहाँ पे आप लिखो एम एस कॉन्फ़िग। जैसे मैंने एम एस कॉन्फ़िग लिखा, ऑप्शन मिल जाएगा आपको ऊपर सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन का, इस पर आपने क्लिक करना है। इस तरह का विंडो खुलेगा। आपने थर्ड वाले टैब में जाना है, सर्विसेज वाले टैब में। यहाँ पे आप गए, नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा हाइड ऑल माइक्रोसॉफ्ट सर्विसेज, तो इसको आपने टिक करना है हमेशा, क्योंकि इससे क्या होगा, जितने भी माइक्रोसॉफ्ट के इंपॉर्टेंट सर्विसेज होंगे वो उनको यहाँ से ये हाइड कर देगा। ठीक है, अब इसके बाद आपने क्या करना है, जो बचे हुए सर्विसेज हैं इनको आप डिसेबल कर दो। तो ये ऑलरेडी सेलेक्टेड होंगे, आपने सिंपली क्लिक करना है डिसेबल ऑल पे। उसके बाद आपने अप्लाई पे क्लिक कर देना, ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद रीस्टार्ट पे क्लिक करोगे, एक बार रीस्टार्ट होने के बाद जो जो आपने सेटिंग अप्लाई करी है वो सारी, मतलब जो जो आपने सेटिंग की है वो सारी अप्लाई हो जाएंगी। एक फाइनल स्टेप आप फॉलो कर सकते हो, क्योंकि विंडोज़ में एक ऑप्शन आता है जिसके थ्रू आप अपने सिस्टम को बेस्ट मोड के लिए एडजस्ट कर सकते हो। तो उससे क्या होगा, जितने भी एनिमेशंस वगैरह रन होते हैं तो वो डिसेबल हो जाएंगे। तो इससे भी बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ता है, आपकी Windows 10 की स्पीड भी बढ़ जाती है। तो उसके लिए आपने क्या करना है, सर्च वाले बॉक्स पे क्लिक करो और यहाँ पे लिखो आप व्यू एडवांस सिस्टम सेटिंग्स। इस तरह का ऑप्शन मिल जाएगा आपको। जैसे मैंने व्यू लिखा तो मुझे ऑप्शन मिल गया व्यू एडवांस सिस्टम सेटिंग्स, इस पर आपने क्लिक करना है। यहाँ पे एडवांस टैब के अंदर आपको ऑप्शन मिलेगा परफॉर्मेंस का, और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स का, इस पर आपने क्लिक करना है। यहाँ पे आपको चार ऑप्शन मिल रहे हैं, तो आपने तो थर्ड वाला ऑप्शन है ना, adjust for the best performance, इसको सेलेक्ट करना है ताकि आपका सिस्टम जो है ऑटोमेटिकली ऑप्टिमाइज कर देगा फॉर बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए। और उसके बाद आप कुछ फीचर्स को यहाँ से इनेबल कर सकते हो ताकि जो आपका इंटरफेस है वो भी अच्छा लगे। तो इन पांच फीचर्स को आप इनेबल कर देना। उसके बाद अप्लाई पे क्लिक कर दो, ओके पे क्लिक कर दो, ओके पे क्लिक कर दो। उसके बाद अपने सिस्टम को जो भी आप लैपटॉप डेस्कटॉप यूज़ करते हो उसको रीस्टार्ट कर दो और जो भी सेटिंग्स आपने की हैं वो अप्लाई हो जाएंगी। तो ये था इस वीडियो में, थैंक यू.